चलिए, तीसरा ट्रिक जो हमें देखना है, कि किसी की भी जेव में कितने पैसे हैं, वो कैसे पता किया जाएं, तो भी आप पता कैसे बता हैं, देखिये, let us suppose you are impressed करने के लिए किसी पार्टी में है, अब उनको कहें कि आपको बता सकता हूं कि कितने पैसे हैं, तो उसके लिए है, it's so simple, उसको कहिए कि उसके पास जितने भी पैसे हैं, let us suppose उसके पास ओवरॉल अमाउंट है, तो स्ट्ने भी पैसे है, तो स्टेप बइला स्ट क्या है, आपको कहना है जितने भी रूपे हैं, उसमें 5 प्रॉसिए, so means उसके पास 20 रूपे हैं तो स्ट्ने ही support करेंगा, that क्वेंटिपाइव फिर उसे क्या गई है है उसे कहीं कि इसको पांच से मुल्टिप्लाइब कर दीजिए स्टेप नमबर टू कि जिद्धर में आपके पास तोटल आया है 25 उसको क्या करना है पांच से मिल गया तो तीसरे चैप में क्या करना है जो भी नंबर स्क्रीन पर यहीं कि डबल करना है, तो overall number कितना है, 250, now step number 4, which is again interesting, जिसे आपको मतलब नहीं है, लेकिन आप करवाएंगे तो आप मज़ा आजाएगा, that is उसको कहिए कि 0 से लेके 9 तक जो उसका favorite number है, single dessert number, वो आप इस number में add करवाएंगे, let us suppose वो यह कहता है कि उसका favorite number है 5, ठीक है, तो favorite number अगर add करता है, तो कितना है, 250 plus 5, that is 255, so guys, अब उसको कहना है कि आप बताएगे कि स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, और स्क्रीन पर क्या दिखेगा हमें, 255, आपको क्या करना है guys, इस number को ignore करना है, आपको इसको छोड़ देना है, last minute, जो भी number आए, matter नहीं करता, उसे आपक आपको number मिल रहा है, उसमें से आपको क्या करना है, पांच माइनस करना है, वो जो भी आपको डिजिट देगा, वो उसकी जिब में है, यनकी 20, इस trick को हम दुबारा काम में ले ले लेते हैं, देखी किस तरह से काम करेगा, इस एक example और ले लेते हैं, दुबारा से देखते ह कैसे हुआ, let us suppose आपको ये trick किसी भी particular party में apply करना है, और आप किसी member से पूछते हो, कि मैं आप को कहते हो, कि मैं आपके जिब में जितने पैस है, मैं बता सकता हूं कि कितने है, तो उसको कहिए आप, कि आप क्या करें, आपके पास जितने भी रुपे हैं, ठीक है, let us suppose उसके पास रुपे हैं, total 30, कितने हैं, 30, 30 पर apply करके legit है, तो उसको कहना है कि आपका step 1, जितने भी रुपे हैं, whatever the rupees you have, उसमें से plus 5 कर दीजी, so यहां से कितना होगा, 30 plus 5, that is 35, now we'll see step number 2, तो जितने भी रुपे हैं, जो कि screen पर आपको दिखाए जारा, whatever the screen, on the screen, क्योंकि obviously वो mobile मे करेगा, तो mobile उसको दे दीजिए, तो screen पर 35 दिखेगा, into 5 करना है, that is 35 into 5, ठीक है, वो कितना है, 165, I think, नहीं, 175, that is 30, 30 into 5, 150, and 5 into 5, 20, 25 और जोडने है, 525, that is 175, उसके बाद क्या करना है, this is step number 3, अब क्या करना है, जो भी screen पर दिखाई दे रहा है, उसके क्या करना है, उसको double करना है, तो whatever be the number on screen, into 2, that is 175 into 2, so कितना होगा ये overall, 350, 175 into 2, that is 350, अब उसको क्या कहना है, step number 4, step number 4 में, उसका जो favorite number है, 029, माली जी वो कहता है, मेरा favorite number कितना है, 7, वो इसमें add करवा दिजिए, so, 1350, which is the last number, plus 7, that is 357, अब उसे कहिए, कि स्क्रीम पर कितना दिखाई देगा, तो वो कहेगा, 3, screen पर दिखाई देगा, 357, आपको guys, last वाली डिजिट को avoid करना है, देखना ही नहीं है, जो बच रहा है, उसमें से आपको 5 minus करना है, वो पैसा उसकी जेल में है, it's so simple, so, इसका मतलब, उसके पास कितने है, 30 रुपे Guys, अब चलते हैं, नेक्स्ट ट्रिक पे, तिस इस मैं थर्ड रिट नंजी,